आदि का प्रयोग किया जाता है। यानी कि विधि के आधार पे जब हम लोग देखें on the basis of methods, तो जो विधि हम लोग प्रयोग में ले रहे हैं उन विधियों में बहुत सारी ऐसी विधि हैं जो नई नई जो है वो संचार में हमारे क्या हैं, आती ही जा रही हैं, आती ही जा रही हैं, आती ही जा रही हैं। जब उनका प्रयोग करके हम लोग किसी भी सूचना को किसी समूह में या किसी सांस्कृतिक परिवेश में विस्तारित करते हैं तो वो हमारी क्या कहलाती है, वो हमारी प्रदर्शन विधि कहलाती है। किसके आधार पे? विधि के आधार पे, यानी कि मेथड्स के आधार पे। जैसे अभी बहुत सारी सूचनाएँ हैं, डे बाय डे नए नए नित नवीन नवीन जो है वो खोज हुए जा रहे हैं। अभी अगर आपने देखा हो तो आ, बहुत सारी सूचनाओं को हम लोग जो विस्तारित करते हैं, किसी भी सूचना को बहुत सारे लोगों तक विस्तारित करने के जो है बहुत सारे माध्यम दिखाए गए हैं। उनमें अगर हम लोग जाकर के देखना चाहें तो हमारे पास बहुत सारे ऐसे माध्यम हैं जिनका प्रयोग करके हम लोग जो है इस विधि को क्या करते हैं, सफलतम बनाते हैं। इनमें जो पहला माध्यम हमारे पास आता है उसको हम बोलते हैं ब्रॉडकास्ट। जो पहला माध्यम आता है उसे हम कहते हैं ब्रॉडकास्ट। ठीक है, ब्रॉडकास्टिंग में क्या होता है, एक ही सूचना होती है और बहुत सारे कॉन्टैक्ट्स होते हैं हमारे पास, हम वहां तक क्या करते हैं, विस्तारित कर देते हैं। तो ये हम क्या कर रहे हैं, ये बेसिकली हम लोग एक प्रदर्शन कर रहे हैं, एक Demonstration कर रहे हैं और सूचनाओं को वहां तक पहुंचा रहे हैं। नेक्स्ट, सोशल साइट्स पर पोस्ट, ये भी क्या है, हम डेमोन्स्ट्रेट भी कर रहे हैं और हम एक ही साथ बहुत सारे लोगों तक क्या कर रहे हैं, सूचनाओं को पहुंचा रहे हैं। नेक्स्ट, विभिन्न चैनल, चैनल जिनमें टेलीग्राम काफी पॉपुलर चैनल है। अगर हम लोग देखें हमारे शिक्षण के अंदर और शिक्षण संचार के फील्ड में जो है एक बहुत पॉपुलर चैनल है। एक ही सूचना को बहुत सारे लोगों तक पहुंचाने का बहुत ही अच्छा और बढ़िया जो है वो तरीका है। नेक्स्ट हम आते हैं सेकंड, परिणाम के आधार पर, on the basis of result. तो जब हम रिजल्ट के आधार पर यानी कि परिणामों के आधार पर सूचनाओं को लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं, किसके जरिए, Demonstration के जरिए यानी कि प्रदर्शन के जरिए। तो ये हम किस तरीके से कर पाते हैं, ये जो हमारे पास नवीनतम सूचनाएं हैं इन नवीनतम सूचनाओं के माध्यम से जो हमारे पास परिणाम आता है, यानी कि जो हमारे पास रिजल्ट आता है, उस रिजल्ट को कम्युनिकेट करना क्या कहलाता है, परिणाम के आधार पर प्रदर्शन। अर्थात यहाँ पे मैं मेंशन भी कर देती हूँ ताकि आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड नहीं हो। आपने किसी सूचना को जो है विधि के माध्यम से, यानी कि मेथड किसी भी जरिए से, किसी भी सोर्स के जरिए से किसी सूचना को आपने क्या किया, विस्तारित किया एक विशाल जनसमूह को, ठीक है। आपने एक ही समय में एक सूचना को बहुत सारे लोगों तक पहुंचाया, लेकिन वो सूचनाएं जो है जब एक व्यक्ति यानी कि जिसने सूचना ग्रहण की, अर्थात वो हमारा परिणाम हो गया, रिजल्ट हो गया, क्योंकि उसने ग्रहण कर लिया, विधि का हमने सहारा लिया, इस माध्यम से हमने सूचना जो है वो उसके पास तक पहुंचाई, लेकिन जो उसके पास पहुंची हुई सूचना है अगेन वो किसी और को फिर जब पहुंचाता है तो वो क्या हो जाता है, हमारे परिणाम में परिवर्तित हो जाता है, अर्थात रिजल्ट Demonstration के अंदर वो क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है। और इस तरीके से जो है ये चेन क्या होती है, चलती चली जाती है, ठीक है। अब जो सेकंड व्यक्ति है जो उसको शेयर कर रहा है, आपने जो शेयर किया उसको अगेन जब वो शेयर कर रहा है तो वो व्यक्ति जो शेयर कर रहा है वो क्या होता है, वो मेथड्स के ऊपर हो जाता है, उसके सामने वाला जो रिसीव करने वाला होता है वो फिर क्या होता है, परिणाम के आधार पर उसको डेमोन्स्ट्रेट करता है। तो इस तरीके से जो है वो दो प्रक्रियाओं के आधार पर, यानी कि दो तरीकों से हमारा क्या होता है, Demonstration जो है वो कंटिन्यू होता है। एक हमारा मेथड्स के ऊपर और दूसरा हमारा क्या होता है, रिजल्ट के ऊपर।